मैं तिरंगा पहरा कर लोटूंगा, मैं तिरंगे में लिपठ कर लोटूंगा, मगर मैं आउंगा सथू। चहीद क्यक्तन विकरम बत्रा के या आखनी शब्द ते युद्भूमी में जाने से पहले। और उन्होंने अपने शब्दों को बखू भी निवाया। तिरंगा भी पहराया, और तिरंगे मेली पर तक भी लोटे। और इस वक्त उनकी उम्र केवल 24 वर्ष की थी। जिनका जन्म नौ सिदंबार 1934 में वह था और आज ही के दिन 7 जुले, 1900 लन्या में में वहुगत यहां भ्रत्य हुई थी। और किसी बलिदान के लिए, उन्हें संवानित करने के लिए, उनको परमवीर्चक्र से संवानित किया गया था। बिलकुल तो जैसा सर ने बताया कि उन्हें परमवीर चक्र से सम्मानत किया गया था इंडियन रिपब्लिक डे के दिन और अगर हम इनके डीटेल में बात करें तो इन्होंने आर्मी स्कूल से स्कूलिंग की थी ये एंसीसी कड़ेट भी रहे थे और इनका सेलेक्शन जो है मर जवान सैनिक मिला और अगर हम बात करें तो क्या उप्टिन विक्रम बत्रा जो है कारगिल युद से पहले और इटी जम्मो में 13 जम्मो कश्मीर राइफल्स में तैनात थे और इन्होंने इसके पहले कारगिल युद के पहले भी जो एक जंग जीती थी एक वो पहली बहुत है ये दिल मांगे मौर जी हां ये दिल मांगे मौर ये आज हम सभी देशवासे के दिल में बस रहाएगी शब ये दिल मांगे मौर क्या होती है सच्ची देशवाक्ति क्या होता है सच्चा देशवाक्ति को इन से सीखे और ज़रूरी नहीं कि देशवाक्ति करने के लिए हम अपने फर्जों को निभाईए और अपने देश से प्रेम की जिए सच्चे बाईए और उनको उस वक्त कारगी का शेर शेर शेरशा को हम जानते हैं और जैसे हम जानते हैं कि जीवन और मृत्यू किसी के हाथ पे नहीं है लेकिन अगर इस देश के लिए हम जान लुटाते हैं तो मृत्यू भी हमारा कुछ बिगार नहीं सकती इसी माइंडसेट के साथ जो हमारे सैनिक दिन रात हमारी रक्षा कर रहे हैं उस सरहत पार बैठे हैं और हमें सुरक्षित यहां रख रहे हैं तो उनका धन्यवाद देना तो बनता ही है आज के दिन 7 जुलाई 1999 में एसी तरीके से कैप्टन विकरम बत्रा ने भी हमारे इस देश के लिए अपनी जान लुटाई थी तो उनकी उस कुर्बानी को याद करते हुए एड अंकल की तरफ से हमारे जुतने भी शहीद हैं उन सभी को नमन और जो वीर सरहत पार हमारी सुरक्षा कर रहे हैं उनको सलाम जैहन जै भारत